तो फ्रेंड एक पाँच वोल्ट का चार्जर है, इसमें जितना भी फॉल्ट आता है उन सभी को कैसे step by step repair करना होता है आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो अगर आपके पास भी कोई ख़राब चार्जर है, चाहे पाँच वोल्ट का या बारह वोल्ट का, आप इस वीडियो को देख के उसको बहुत आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड किसी भी चार्जर को रिपेयर करने के लिए आपके पास एक मल्टीमीटर होना बहुत ज़रूरी है। बिना मल्टीमीटर के आप किसी भी चार्जर को रिपेयर नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने चार्जर को चेक करना है कि उसमें क्या दिक्कत है। बहुत से चार्जर में क्या होता है, वो डेड होता है। बहुत से चार्जर में क्या होता है, आउटपुट में वोल्टेज कम आता है या ज़्यादा आता है, और भी बहुत सारा प्रॉब्लम होता है। तो आपको क्या करना है, अगर आपका चार्जर डेड है तो सबसे पहले आपको फ्यूज़ को चेक करना है। इसके अंदर कोई फ्यूज अभी नहीं है, मैं इसका फ्यूज निकाल रखा है, लेकिन फ्यूज को चेक करना बहुत आसान है। आपका या तो ग्लास फ्यूज होगा या एक रेजिस्टेंट होगा फ्यूजेबल, तो आपको उसके दोनों पॉइंट पे चेक करना है। उस पर बी पाँच है, बी पाँच तो बिल्कुल सही है। उसके बाद फ्रेंड आपको एक एम ओ बी देखने को मिलेगा, जो फ्रेंड हर एक चार्जर में देखने को नहीं मिलता है, लेकिन किसी किसी चार्जर में कुछ इस तरह का होता है। अब आपको इसको चेक करना है, इस पर कोई शॉर्टिंग नहीं आ जाए, कोई रीडिंग आती कुछ इस तरह से देखिए तो ये ठीक है। अगर इस पर कोई भी रीडिंग आता है तो आपका एम ओ बी ख़राब होता है, तो आपको इसको चेंज करना, आपका चार्जर ठीक हो जाएगा। और फ्रेंड जब भी ये ख़राब होता है आपका जो फ्यूज है उल्टा ही है। अब इसके बाद फ्रेंड आपको चार डायोड देखने को मिलेगा जो आपकी एसी वोल्टेज को डीसी में कन्वर्ट करता है। तो आपको इन चारों डायोड को चेक करना है, फिर दो पॉइंट दोनों पॉइंट पे करना है। तो जैसे मैं इन चारों डायोड को चेक करता हूँ तो फ्रेंड देखिए एक तरफ से कोई रीडिंग नहीं आ रहा है। अब प्रोब को पलट के चेक करते हैं तो इसमें 400 के ऊपर रीडिंग आएगा, कुछ इस तरह से। तो आपका जो डायोड है वो ठीक है। इस तरह से आपको चारों डायोड को चेक करना है। इसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ एक कॉइल देखने को मिला है, तो आपको इस कॉइल को चेक करना है, इस पर शॉर्टिंग आती है, ये आपके वोल्टेज को फिल्टर करने के लिए लगाया जाता है, तो ये बिल्कुल सही है। इसमें दस ओम आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद फ्रेंड आपका मेन कैपेसिटर है, क्या करता है, आपके वोल्टेज को फिल्टर करता है। अगर आपके वोल्टेज में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन है तो उसको एक सहन वोल्टेज करता है। तो इन दोनों कैपेसिटर को आपको चेक करना है। मैं देख लेता हूँ, पे हल्का रीडिंग आके चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए कुछ नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए फ्रेंड इस पर रीडिंग आके तो आप पाँच सौ ओम आया, कोई दिक्कत नहीं है, इतना ओम आता है। अब दूसरे को चेक करते हैं, चलिए इस पर पाँच सौ ओम आया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है आपका कैपेसिटर। बस इसमें ज़्यादा कम ओम आता है तो आपका ख़राब होता है, और शॉर्टिंग लगातार आता है तो आपका ख़राब होता है। कभी कभी एक सेकंड लिए शॉर्टिंग आके चल जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद फ्रेंड आपका यहाँ एक ट्रांजिस्टर है, ट्रांजिस्टर किस लिए है, तो फ्रेंड ट्रांजिस्टर स्विचिंग करने के लिए, आपके ट्रांसफार्मर को सिग्नल देने के लिए है। तो आपको इनके तीनों पिन पे चेक करना है। तो फिलहाल इसको चेक कर लेते हैं।
एक मिनट फ्रेंड्स, तो फ्रेंड देखिए ट्रांजिस्टर बिल्कुल सही है। अब इसके फ्रेंड आपको एक रजिस्टेंस देखने को मिला, इसको भी लगे हाथ चेक कर लीजिए। आपको जितने भी कंपोनेंट दिख रहे हैं आपको सभी को चेक करना है, जो भी कंपोनेंट खराब होगा आपके सामने आ जाएगा। देखिए ठीक है रेजिस्टेंस। इसके बाद फ्रेंड आपका जो एस एम ट्रांसफार्मर उसको मल्टीमीटर चेक करना बहुत आसान होता है। मैंने वीडियो बना कि आप जाके देख सकते हैं। आपको प्राइमरी सेकेंडरी चेक करना है, इस पर कोई शॉर्टिंग नहीं आना चाहिए, मतलब आपस में कोई लीकेज नहीं आना चाहिए। तो देखिए बिल्कुल ठीक है, कोई लीकेज नहीं है। इसके बाद फ्रेंड आपके सेकेंडरी सेक्शन में आपको दो कैपिटल, एक जे डायोड और एक जो आपका डायोड है जो वोल्टेज को फिल्टर करता है, प्योर डीसी में कन्वर्ट करता है वो है, उस सबको आपको चेक करना है। और फ्रेंड जो डायोड है आपका एसी डायोड नहीं होता, डीसी डायोड होता है, इससे इसका ध्यान रखिएगा। और फ्रेंड अगर आपको नहीं पता एसी डायोड डीसी डायोड क्या होता है तो मैं वीडियो बना के आप जाके देख सकते हैं। तो अब इन दोनों कैपिटल को चेक कर लेते हैं, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। इसको चेक कर लेते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। अब हमारा एक जे डायोड लग गया, उसको भी चेक कर लेते हैं कि इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है ना। तो फ्रेंड जे डायोड भी बिल्कुल ठीक है। अब फ्रेंड देखा मैंने सभी कंपोनेंट को चेक किया, सभी कंपोनेंट लगभग ठीक है। तो क्या हमारा ट्रांसफार्मर का अगर डेड है तो नहीं फ्रेंड, बहुत से लोगों को लगता है कि सभी कंपोनेंट चेक करने के बाद अगर हमारा वोल्टेज नहीं आया आउटपुट में ट्रांसफार्मर खराब होता है। आप एक कंपोनेंट को भूल रहे, अगर आपको पता चल गया तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ एक ऑप्टो कपल लगा होता है जो आपके जो सर्किट है उसको ऑन करने का काम करता है। तो अगर ये ख़राब हो जाता है तो आपका जो सर्किट है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाता है, वो काम नहीं करता है। तो आपको क्या करना है, इसको एक बार चेंज करके देखना है। तो फ्रेंड मैंने एक बार एक चीज़ देखा था कि ये जो ऑप्टो कपल चेक करने में बिल्कुल सही दिखा, लेकिन काम नहीं कर पाया। जब भी इसमें ऑन करे तो आपका चार्जर ऑन नहीं कर पा रहा है। और फिर मैंने इसको चेंज करके देखा तो हमारा चार्जर ऑन हो गया। तो आपको अगर सब कंपोनेंट ठीक है तो आपको एक बार जो ऑप्टो कपल को चेंज करके देखना है, इसके बाद आपका सर्किट बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो आप समझिए कैसे रिपेयर करना, तो आपको सभी कंपोनेंट को चेक करना है, जोन सा भी कंपोनेंट खराब आपको निकाल के उसी वैल्यू कंपोनेंट वहाँ लगाना जैसे निकाला, आपका चार्जर बिल्कुल सही हो जाएगा। सिर्फ आप एक मल्टीमीटर और एक सोल्डरिंग आयरन की मदद से किसी भी चार्जर को बहुत आसानी से रिपेयर कर सकते हैं और जो कंपोनेंट आप पुराने सर्किट में से भी निकाल सकते हैं। तो जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।